Hello friends, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में तो आज फिर से आपके लिए लेक्टे छोटे छोटे लेकिन काम के आईडियाज तो आज की वीडियो भी requested वीडियोज हैं तो छोटे छोटे आईडियाज हैं लेकिन आपके डेली लाइफ में बहुत ही काम आने वाले हैं तो आज की वीडियो भी ज़रूर देखिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी, वीडियो पसंद आएगी तो चोटा सा कमेंट भी ज़रूर कर दीजिएगा, तो चलिए बिना delay की हम आज की वीडियो को शिरू करते हैं, तो आइडिया नमबर वान तो हर किसी के काम आने वा देखिए यहाँ पे मैं इस तरीके से सूट को मैंने कट कर लिया है, जरूरी नहीं आपको पुराना सूट या कुड़ता यूस करना है, आपको दो रेक्टेंगल पिस्स चाहिए कपड़े के, आप पुरानी बैट शीट, पुराना पर्दा, कुछ भी हो आपके पास उसमें से आप कट कर सकते हैं, तो देखिए यहाँ पे दो रेक्टेंगल पिस्स मैंने कट कर लिया है, इसके मेसरमेंट है 29 इंच इंच इंच, इसकी लेंथ आप और बड़ी रखना चाहिए, तो अपने ही साब से बढ़ा सकते हैं, उसके बाद क्या करना है, यहाँ से मैंने निशान इसा बना लेंगे, 6 इंच, यह देखिए, तो यह मैंने इस तरीके से ड्रॉ कर लिया, अब क्या करना है, अंदर की तरफ मार्जन लेगते हुए, 11 इंच का मार्जन चोड़ना है देखिए इस तरीके से, और यहाँ पे हम इसकी कटिंग करेंगे, कट हमें करना है, यह जो मै जो मैंने बिना जिप के बनाय था, तो किसी ने रिक्वेस्ट किया था, विद जिप के साथ, बनाना सिखा दीजिए, तो साइडों से देखिये, हमने इसे इस तरीके से कट कर लिया है, उसके बाद जस्ट आपको देखिए, अंदर की तरफ को इसे फोल्ड कर लेना है, और तो यह हमारा इसली फिनिश हो जाएगा दिखिए तो कोई पाइपिंग अगरा लगाने की जोरत नहीं है जस्ट कट करके अंदर की तरफ को फोल करके आप इसे फिनिश कर लीजिए अब हम क्या करेंगे नीचे की तरफ हम यहाँ पे जिप लगाएंगे अगर आप जिप नहीं लगाना चाहते हैं तो यह वाला स्टेप स्किप कर दीजिएगा जिप लगाने की बाद पलटना है उसके बाद बैठने वाली सिलाई लगानी है तो यह हमारा जिप के साथ बन गया अब हमें दूसरे वाला पीस लेना है दोनों की सीधी तरफ देखिए अंदर की तरफ रख सिलाई लगा ली अब यहाँ पे विया बैटने वाली सिलाई लगा लीचे. यहाँ उपर की तरफ मेरे पिर लो ठीटे करेंदnoc लिखेंगृों तो दीखेंए मैंने सिलाई लगा ली एक्स्ट्रा जिप को आप कट कर लीचे. उसके बाद यहाँ पे हमें दो चोटी-चोटी स्ट्रिप लगानी है उपर के लिए यह मैंने लिया है 8 इंच into 3 इंच और उसके बाद फोल्ड करना है फोल्ड करते वे दो हमें लूप बना लेनी है इन लूप को हम यहाँ पे साइड में अटैच कर लेंगे यहाँ से हमें डिस्टंस लेना है देखिए 1.5 इंच का तो मैं इसे लूप वाला और हैंगर वाला दो तरीकों से आपको बनाना सिखाने वाली हूँ तो आप इसमें हैंगर लगा के लूप लगा के दो तरीकों से इसे यूज़ कर सकते हैं तो देखे यहां से मैंने इसमें यहां पे लूप को अटैच कर लिया है एक लूप हमारा इस तरफ लगेगा और दूसरा लूप हमारा दूसरी तरफ लगेगा इसे सिलाई से इसी तरीके से अटैच कर लीजिए लूप हमारे attach हो गए है अब आपको क्या करना है देखिए इस वाले piece को इसके उपर रखना है और यहाँ से तीनो तरफ आपको इस पे सिलाई लगा लेनी है यह देखिए इस तरीके से यहां से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे एक corner से और सिलाई लगाते वह देखिए फू नीचे की तरफ हमारी यहां पे जिप आ गई, अगर जिप नहीं लगाना चाहते तो जिप को स्किप करके सीधा सिलाई लगा लीजिए, यह लिखे, आब हमी क्या करना है, इसे ने मैं दो तरीकों से यूज करने वाला बनाने वाली हूं, तो यहां से उपर की तरफ से मैं कर लीजिए, दोनों साइडों से, तो देखिए, दोनों साइडों से सिलाई लगा लीजिए, बीच में छोटा सा होल आ गया यहां पे, तो यह हमारा ओर्गिनाइजर बिल्कुल रेडी हो चुक है, तो देखिए, मैंने इसे हैंक कर लिए, यहां पे बात्रूम में, as a laundry bag, आ अगर आप साइड वाले लूप से नहीं हैंक करना चाते, इससे, तो यहां से इसे देखिए, इस तरीके से, सिंगल हैंगर में आप होल्ड कर सकते देखिए, तो यह दो options में आप यूज़ कर सकते हैं, या तो हैंगर के साथ यूज़ कर लीजिए, और अगर हैंगर आप इस तरीके से लूप में भी डाल सकते हैं और जितने laundry के कपड़े हैं, आपके आप वो सारे इसमें रख सकते हैं तो इसे आप दरवाजे की पीछे बात्रोम में आपके washing machine जहां आप wash करते हैं कपड़े वहां कहीं जगा है, वहां hang कर लीजिए और जितने भी wash करने वाले कपड़े हैं सारे इसमें डाल लीजिए और जो हमने नीचे की तरफ zip लगाई है उसे कपड़ों को निकालना भी बहुत सान है देखिए जब भी आपको wash करना है इस zip को खोल लीजिए सारे कपड़े आपके इस तरीके से टब या bucket जो भी रखी है उसमें आ जाएंगे और आप easily देखिए इन्हें wash कर सकते हैं तो उपर से इसमें जितने भी laundry वाले कपड़े हैं आपके दोने वाले कपड़े वो डालते रहे हैं जब भी wash करना है और नीचे से zip को खोल लिए और सारे कपड़े बाहर निकार लीजिए तो ये laundry bag बहुत ही काम का है I hope छोटा सा idea आपको पसंद आया होगा आप इसे कहीं भी hang कर सकते हैं और कहीं भी hang करके इस laundry bag को यूज कर सकते हैं तो चलिए अब देखते हैं अपने next idea तो next idea मैंने बचे वे कुड़ते में से इस तरीके से sleep का बच गया था बाजू वाला उसी में से मैं बता रही हूँ आप किसी भी नए कपड़े में से भी बना सकते हैं तो दिखे मैंने यहां से इस तरीके से side से cut कर लिया है side से cut करने के बाद उपर की तरफ से हमारा यहां से मैं से finish कर लूँगी तो just क्या करना है देखे फोल्ड करते वे हमें इस पर पूरे पर सिलाई लगा लेनी है तो यह हमारा finish हो गया अब हमें क्या करना है इसे side से भी हम finish कर लेंगे यह देखिए यहां से देखिए हम इसे पुरा फिनिश कर लेंगे यहां से लाई लगा ली यहां से लाई लगा ली और नीचे से लाई लगा ली तो हमारा एक ठैला जैसा बन गया उसके बाद एक डोरी ले ली 14.5 इंच की और उसे हम यहाँ पे देखिये लगा लेंगे तो एक डोरी हमें यहाँ लगानी है एक यहाँ सिरफ पिछले वाले पीस पे लगा रही हूँ मैं यह देखिये यह हमारा इस तरीके से open ही रहेगा तो यह हमारा organizer बनके ready हो चुका है तो चलिए बताती है इसका use क्या किया है मैंने तो इसे मैं hang करने वाली हूँ हमारे देखिये इस तरीके से कई बार almira fridge के पीछे बहुत ज़्यादा space होता है वहाँ पे मैंने एक hook लगा लिया है इस तरीके से adhesive hook यह आपको online अराम से मिल जाते हैं यहाँ पे मैंने इससे कर दिया hang यह वाले जो hook हैं यह approximate 5 kg तक का वजन ले लेते हैं उसी के इसाब से यह hook आपको amazon पे मिल जाते हैं तो यहाँ पे मैंने यह थैला hang कर दिया और इसमें मैंने रख दिया umbrella देखिये तो इस तरीके से अलग-अलग size के हमारे पास umbrella होते हैं उसका आप इस तरीके से back बना के उन्हें इस तरीके से पीछे एक ही जगा पे सारे hang कर दीजिए एक तो इसका cover बना हुआ है तो यह जल्दी से गंदा नहीं होगा और जब भी use करना है देखिये आप umbrella को अराम से निकाल लीजिए और back को यहीं लटका रहने दीजिए और जब भी आपका काम हो जाए तो दुबारा से आप इसे यहीं पे store करके रख दीजिए यह देखिये तो मैं इसे use कर लूँगे और जब इसका काम हो जाएगा तो इस तरीके से छोटे बड़े अलग-लग size के आप bag बना सकते हैं या एक ही बड़े size का bag बना के उसमें सारे amrelas रख सकते हैं तो छोटा सा idea है I hope आपको पसंद आया होगा तो चलिए देखते है next idea तो next idea इस तरीके से readymate plazo को लेके हिप की तरफ से तो आप उसे कैसे मियानी लगा के उसे lose बना सकते हैं मियानी लगाने से दो फाइदे होंगे अगर आप healthy है थोड़े से तो ये बहुत ही comfortable plazo आपका बन जाएगा क्योंकि market के plazo में मियानी वगरे नहीं होती तो आप अपने से ही इसमें मियानी लगा सकते हैं तो बहुत ही easy तरीका बताने वाली हूँ आपको यहाँ पर मियानी लगाने का इससे आपका lose भी हो जाएगा पहने में comfortable भी होगा और यहाँ नीचे की तरफ से जल्दी जो फट जाता है हमारा वो फटेगा भी नहीं तो हमें क्या करना है देखी मैंने इसे दोनों तरफ से इस तरीके से आसन मली जगा से उधेड लिया है अब आपको क्या करना है कोई भी आपको लेना है matching इसमें कपड़ा जो इसके साथ मैच करता हो देखे यहां से थोड़ा सा उधेड़ा है नीचे से इस तरीके से और पूरा आसन की तरफ से उधेड़ दिया है बेल्ट आपको लग करने की जोरत नहीं है अब मियानी के लिए कोई भी मिलता जुलता कपड़ा ले लीजे कपड़े के आपको दो पिसेज चाहिए यहां पे हर एक साइज के लिए आप इस सेम साइज की मियानी लगा सकते है मियानी का साइज आप थोड़ा बढ़ाना चाहे तो बढ़ा भी सकते है तो अब हमें क्या करना है देखिए हमें इसे फोल्ड कर लेना है इस तरीके से और यहां पर हमें इसे शेप देनी है तो यहां से निशान लगाया है मैंने त्री इंच पे और लंबाई मैंने यहां पर मियानी के लिए एट इंच उसके बाद देखिए हमें इस तरीके से इसे ह इचे की तरफ से देनी है अप्रॉक्सिमेट हाफ इंच के करीं आधे इंच की शेप यहां से मैंने दे दी बस इसी शेप में हम इसकी कटिंग कर लेंगे और यह हमारी नियानी की कटिंग हो गई है तो चलिए बहुत ही इजी तरीके से इसे जॉइन करना बता देती हूँ इचे कैसे करना है यहां से हमें अटैच करेंगे इसे तो करना क्या है देखिए इस तरीके से यह जो कट वाला हिससा ओता है चौड़े वाला नीचे की तरफ रखना है जैसा आपको वीडियो में देख रहा है मैं आपको बिल्कुल आराम से पिन अप करके दिखा रही हूँ ब बहत एजली देखिए, इसमें सिलाई लग जाती है, जो तीखे वपला है, वो उपर की तरफ किया, और इस तरीके से रख़ा है, देखिए, अब हमें पूरा देखे, यहां से लेके, पुरा एक कॉर्णर तक, यहां से लेके, यहां तक इस पे सिलाई लगाना है, पकड़ेंगे देखिए इस तरीके से, यहां से इसे ऐसी रखते हुए, आभी मैं आपको सिलाई मशीन पे सिलाई लगा के भी दिखाऊंगी देखिए, तो बिल्कुल जैसे मैं पिन अप कर रही हूँ, बिल्कुल वैसे ही आपको इस पे सिलाई लगानी है, यह देखिए, मैं से हम यहां तक इस पर सिलाई लगा लेंगे पूरे कॉर्णर पे एक कॉर्णर से देखिए यहां तक तो देखिए यहां से मैंने सिलाई लगाना शुरू किया उपर की तरफ से पिन को मैंने निकाल दिया और यहां से देखिए आपको इस तरीके से इसे पहले सिलाई लगा ले और पूरा लंबाई में इस पर सिलाई लगा लीजी तो यह हमारी मियानी देखिए इसके साथ जॉइन हो गई है यह देखिए तो पूरी हमारी इसमें सिलाई लग गई बस ऐसे ही जैसे हमने यह सिलाई लगाई है बिल्कुल ऐसे ही आपको दूसरी तरफ भी मियानी को जॉइन करना है दिखिए इसे बहुत अच्छा हमारा ये देखिए लूज भी हो जाएगा अगर ये हिप से आपको टाइट है तो भी ये लूज हो जाएगा और आप बहुत एजली अपने इस प्लाजो को डाल पाएंगे दोनों तरफ मैंने मियानी लगा दी तो देखिए हमारा हिप की तरफ से ये काफी अच्छा लूज हो चुका है अब आप इस पे नीचे वाली सिलाई लगा लीजिए यहां से लेके यहां तक यह देखिए पूरा हम इसमें सिलाई लगा लेंगे तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली और यह हमारा मियानी इसके साथ जॉइन हो चुकी है तो अगर आपका भी कोई प्लाजो पेंट प्लाजो पजामा कुछ भी लोवर वगारा टाइट है तो आप इस तरीके से मियानी जोड के उसे सिल सकते है और अगर नीचे की तरफ से कहीं बर फट जाता है सिलाई नहीं लगती तो उसे भी आप इस तरीके से ठीक कर सकते है तो यह थे कुछ चोटी-चोटे आइडियास जो मैंने आपके साथ शेयर किये आइडियास पसंद आए होंगे आइडियास पसंद आए हैं तो प्लीज कमेंट जरूर कीजिएगा और जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ थैंक यू